हेलो वेलकम को खाना के जाना शूश्मा मैं हूँ आपके साथ सुसमच होते हैं चलिए आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज रेसिपी को लाइट जरूर कीजेगा आज हम मोदक बनाएंगे इस्पेसली मोदक गनपती जी के बोग के लिए बनाए जाते हैं गनेज जी को मोदक बहुत पिरिया हैं मोदक को बहुत सारे स्वाद में अनेकों तरीकों से बनाया जाता है आज हम मावा के सर मोदक बनाएंगे आए बनाना सुरू करते हैं मावा के स केसर मोदक बनाने के लिए हमने एक कब भर के मिल्क पाउडर ले लिया है एक कब भर के लिया है डैसिकेटिटी कोकोनेट ये लिया है हमने देसी गी ये लिया है हमने पाउडर सुगर फोर्टेवरी स्कूल ले लिया है ये लिया है हमने 45 ग्रीन छोटी इलाइची इसे हमने प्रेश भी त्रफिंग में चुछ राज पिस्ता और गुलाब की पत्तिया जिने बारिक चॉप करके लिया है त्यार करने के लिए एक पैन ले लिया है सबसे पहले हम पैन में डालेंगे एक श्पून देशी घी अब एट करना है हमें एक कब भर के मिल्क एक कब भरके हमने मिल्क ले लिया है एड़ कर देते हैं दूद को पहले गरम होने देते हैं दूद हमारा गरम हो चुका है अब एड़ करेंगे हम इसमें मिल्क पाउडर पटावट से इंस्टेट मावा तयार कर लेते हैं इंस्टेट मावा हमारा रेड़ी है अब एड़ करेंगे हम इसमें सुगर पाउडर मैंने सुगर 4 टेवल स्पून एड़ करी है अब अगर मीठा ज्यादा पसंद करते हैं तो थोड़ा सा ज्यादा भी डाल सकते हैं तो सुगर भी हमारी अच्छे से मिक्स हो चुकी है मावे में अब एड़ करेंगे डैसिकेटीट कोकोनेट एड़ कर देते हैं और अच्छे से मिक्स कर देते हैं इसमें से आदे मिक्सर को हम एक बाउल में निकाल लेंगे तो आदे मिक्सर हमने अलग कर लिया है इसमें एड़ करेंगे हम ये केसर वाला मिल एड़ कर देते हैं और अच्छे से मिक्स करते हैं तो मावा केसर मिक्सर भी हमारा रैड़ी है गैस बंद कर देते हैं और मिक्सर केशर मावा मोदक बनाने के लिए में ये एक मोल्ड ले लिया है को सब्से पहले केशर लेना है इस तरा के मिक्सर को हूम हाथ में लेना है इस तरीके से अ ärआ हमें मोल्ड में भरना है लाज़ीं जाऑँ ने अझाबि, इस तर 나टे होए हासे हमें हमें कि यह इस्ट tätä पहोवा लएनी है राई फूट लाई होववर्ण की और इस तरह कैसे बंद करदेना हैं रहा अपी कि से इस तरह के से दबा देंगे तो यह दखीं अद्याद केसर मोदग हमारा एक तम रेडी है इसी तरीके से और भी बना लेते हैं तो ये देखिए फिर से रेडी है मोदग इसे तरीके से सभी मोदग रेडी कर लेते हैं तो एक मोदग मैं आपको हासे भी बना कर दिखाती हूं इस तरीके से हमें मिक्चर लेना है इस तरीके से और इसे मौदक की शेप देनी है हमें इस तरीके से तो ये देखिए मौदक की शेप एक्टम तयार है अब हमें एक स्पून लेनी है इस तरीके की और इस तरीके से हमें इस तरीके से निशान लगा देने हैं इस तरीके से तो यह देखिया है इस तरीके से आप ऐह से भी मौद रेड़ी कर सकते यह देखिए और यह पहुती प्यारा मोदक कर सकते हैं हाको से भी तैयार कर सकते हैं जिनके मौध क men केसर मावा मोधक हमारे रेड़ी हैं मावे के भी रेडी कर लitaire kup들 है कछले तरीक, आप लाइ पुर्बस दे ए, इस तरी किसे तो यह देखिया, मावा मोदक भी एक तम रेडी है, इस तरी के से सारे मोदक बनके रेडी है, सभी मोदक रेडी कर लिए है शन्वे इस तरी के से तो एली जिया गणपती जी के भोग के लिए मावा के सरमौधक एकदम रैडी हैं अगर आपको मेरी मावा के सरमौधक रेसिपी पसंद आए तो रेसिपी को आप अपनेłemरी और अपने फैमलिया Ten टे के साथ भी शेशार किजिएगा लायक किजिएगा शेयर किजिएगा और ख अगर आपको मेरी आज़ी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज रेसिपी को लाइफ चरूर कीजेगा, सेर कीजेगा और खाद कर जाने सुस्माटेर को सरस्पाइब कर दीजेगा, ठैक्क्यू